India vs England का second testmatch का सेकेंड डे समाप्त हो चुका है। किसका पलड़ा रहा है भारी? क्या Indian spinners जो हैं वो England के bazeball की काट ढूंढ पाए हैं, या फिर England का bazeball एक बार फिर Indian spinners के ऊपर भारी रहा है? क्या रहा आज का हाल? DAY2 के बाद मैच की सिचुएशन क्या है? दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको पूरा विश्लेषण करके बताऊंगा कि दो दिन के खेल के बाद किसका पलड़ा भारी है, india का या England का। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट और दोस्त अमित भारद्वाज। NewsT के यूट्यूब चैनल पर आपका बहुत-बहुत स्वागत है। पहले तो दोस्तों मैं आप सभी से माफी मांगना चाहता हूं क्योंकि तकरीबन एक महीने के बाद जो है मैं अब ये अपना पहला वीडियो पोस्ट कर रहा हूं। एक महीने से मुझे समय नहीं मिल पा रहा था कि मैं वीडियो बनाकर कुछ पोस्ट कर पाऊं, तो जितने भी लोग मेरे वीडियो का इंतजार कर रहे थे उनके लिए मैं क्षमा प्रार्थी हूं। पर अब मैं नया वीडियो लेकर आपके सामने आ रहा हूं, आ चुका हूं। तो दोस्तों अब शुरू करते हैं India vs England का second testmatch के सेकेंड डे का विश्लेषण। पहले दिन में दोस्तों जैसा कि आप सबको पता है india ने 339 रन्स बनाए थे 6 विकेटों के नुकसान पर, और एंड में यशस्वी जायसवाल और अपने अश्विन जो है वो खेल रहे थे। यशस्वी जायसवाल ने 177 रन मारे थे, अश्विन I think 6 या 7 रन पे ही थे। आज सुबह दोस्तों इन लोगों ने ही अपनी पार्टनरशिप को आगे बढ़ाने की कोशिश की, 50 रन की इनकी तकरीबन पार्टनरशिप हो गई थी। तब जाके जो है अश्विन, अ, जो है वो, अ, बिहाइंड the wicket जो है कॉट आउट हो गए। एंडरसन ने आज काफ़ी अच्छी बॉलिंग करी, उन्होंने 5 विकेटें निकाली दोस्तों। ये एनथ टाइम है, I think ये तकरीबन चवालीस पैंतालीसवीं बार है जब एंडरसन ने जो है 5 विकेटें ली हैं। बहुत ही अच्छी बॉलिंग करी दोस्तों एंडरसन ने आज। पहले उन्होंने अश्विन को आउट किया, फिर उसके बाद थोड़ी देर के लिए तकरीबन 25-30 रन की जो है पार्टनरशिप उनकी कुलदीप यादव के साथ भी हुई। उन्होंने अपना ओवरनाइट स्कोर 177 से 209 कर लिया, यानी कि उन्होंने डबल हंड्रेड भी मारा। यहाँ पे मैं आपको बताता चलूं दोस्तों कि यशस्वी जायसवाल जो है वो थर्ड यंगेस्ट जो है india की तरफ से डबल हंड्रेड मारने वाले प्लेयर बन गए हैं। पहले तो प्लेयर्स कौन से थे दोस्तों? पहले थे अपने विनोद कांबली, जिन्होंने 1993 में वेस्ट इंडीज के खिलाफ I think 31 साल और 56 दिन के थे वो, जब उन्होंने डबल हंड्रेड बनाया था अपना। उसके बाद थे दोस्तों वो, अ, सेकंड नंबर पे भी वैसे तो वो खुद ही आते हैं, 31 साल तकरीबन 40 दिन के बाद उन्होंने जिम्बाब्वे के खिलाफ भी जो है डबल हंड्रेड बनाया था। और उसके बाद नंबर आता है दोस्तों सुनील गावस्कर का। उन्होंने 31 साल और तकरीबन 256 दिन में अपना, अ, डबल हंड्रेड बनाया था। थर्ड नंबर पे आते हैं दोस्तों यशस्वी जायसवाल, वो अभी, अ, 22 साल और तकरीबन 36 दिन के हैं, तो वो india की तरफ से थर्ड यंगेस्ट डबल सेंचुरियन बन चुके हैं। तो यशस्वी जायसवाल ने दो सौ, दो सौ, अ, नौ रन बनाए और india की जो पूरी पारी है वो तीन सौ छियानवे रन पर जाकर जो है ऑल आउट हो गई। बुमराह और मुकेश कुमार ज़्यादा रन नहीं बना पाए। हालाँकि उन दोनों की आखिरी विकेट की पार्टनरशिप थी सात आठ रनों की, बट india के वो स्कोर को तीन सौ छियानवे तक ही लेके जा पाए। india 400 का स्कोर भी नहीं छू पाया। जितने भी एनालिसिस थे दोस्तों, जितने भी कमेंटेटर थे, उन सबको यही लग रहा था कि ये प्योर बैटिंग पिच है, इसके ऊपर India is short by at least 80 to 100 run. India को तकरीबन 460 से लेके 500 रन तक करने चाहिए थे इस पिच पे। England का bazeball अगर चल गया तो ये जो 400 से कम रन बनाए हैं india ने, इसमें England कम से कम सौ डेढ़ सौ रन की लीड ले जाएगा। तो ऐसा हुआ दोस्तों या नहीं हुआ, वो मैं आपको आगे वीडियो में बताता हूं। हुआ क्या दोस्तों, जब दोनों ओपनर्स आए, बेन डकेट और अपने जॉक जैक क्रॉली, उन लोगों ने जबरदस्त धुआंधार शुरुआत करी। 10 ओवरों में उन्होंने उनसठ रन ठोक डाले बिना किसी नुकसान के। तब ऐसा लग रहा था कि जितने भी एनालिस्ट हैं और जितने भी कमेंटेटर्स हैं, उनका कहना ये सही है कि England का ये जो बैटिंग लाइनअप है ये आराम से पाने साढ़े पाँच सौ रन तक बना देगा। लेकिन उसके बाद दोस्तों लंच टाइम के बाद, तकरीबन लंच टाइम के एक घंटे के बाद जो है बॉल ने रिवर्स स्विंग लेना शुरू किया। हालाँकि पहली विकेट जो है वो तो हमारी आ, उसने अक्षर पटेल ने ही दिलवाई थी, माफ कीजिएगा कुलदीप यादव ने दिलवाई थी पहली विकेट। उन्होंने बेन डकेट को आउट किया था। जैक क्रॉली आगे खेलते रहे, खेलते रहे, खेलते रहे। उन्होंने सबसे हाईएस्ट स्कोर बनाया है England की तरफ से, उन्होंने 76 रन बनाए हैं 78 बॉल्स में। पर उसके बाद दोस्तों लंच के एक घंटे के बाद आया तूफान, वो तूफान जिसको कि हम लोग कई बार देख चुके हैं, कई बार जान चुके हैं, और वो तूफान था दोस्तों अपने जसप्रीत बुमराह का। तकरीबन 30 ओवर के बाद दोस्तों बॉल ने रिवर्स स्विंग लेना शुरू कर दिया था और उसके बाद बुमराह ने ना आप देखा ना ताव, उन्होंने जो England के मिडिल ऑर्डर को तहस नहस किया है, चाहे वो जो रूट हो, जो रूट को उन्होंने पहले रिवर्स स्विंग करते हुए एक बॉल डाली इन स्विंग, फिर अगली डाली आउट स्विंग, फिर इन स्विंग, फिर आउट स्विंग, फिर उन्होंने उनको गच्चा देते हुए आउट स्विंग डाली, जिसपे कि वो वहां पे फर्स्ट स्लिप के पास कैच आउट हो गए। उनको समझ नहीं आ रहा था कि किस तरफ बॉल खेलनी है, जबकि जो रूट एक बहुत ही मजे में प्लेयर हैं। उसके बाद दोस्तों सबसे दर्शनीय विकेट था, सबसे दर्शनीय विकेट ऑली पोप का।
मतलब हमें भी पता है कि ओली पोप जो है पिछले मैच में उन्होंने क्या किया था, डबल हंड्रेड किया था उन्होंने, माफ़ कीजिएगा 196 रन मारे थे उन्होंने, डबल हंड्रेड नहीं कर पाए थे वो, 196 रन मारे थे। तो ओली पोप क्या कर सकते हैं ये पूरे भारतवर्ष को पता है, और पिछले मैच में उन्होंने 196 रन मारे थे, तो एक कहीं ना कहीं एक खुंदक भी थी उसको कि साला ये रन ना मार जाए। उनको जिस तरीके से यॉर्कर पर बोल्ड किया है दोस्तों जसप्रीत बुमराह ने, वो देखने वाली विकेट थी। मतलब सीधा यॉर्कर आके पड़ा आपके मिडल और लेग स्टंप पर, और मिडल स्टंप और लेग स्टंप दोनों की दोनों उखड़ के वहीं पे नीचे धराशायी। ओली पोप को भी जब वो उठकर खड़े हुए, क्योंकि वो गिर गए थे उस बॉल को खेलते हुए, उनका चेहरा देखने लायक था और वाकई दोस्तों दर्शनीय विकेट थी बिल्कुल। उसके बाद जो दूसरी दर्शनीय विकेट थी दोस्तों, वो विकेट थी अपने बेन स्टोक्स की। उनको समझ ही नहीं आया, वो आउट स्विंगर के लिए खेल रहे थे, बट रिवर्स स्विंग होने के चक्कर में वो बॉल अंदर आ गई और उनके ऑफ स्टंप को हिट करते हुए वो बोल्ड हो गए। उन्हें समझ में नहीं आया, फ्रस्ट्रेशन में उन्होंने अपना बैट जहां पे था वहीं पे उन्होंने फेंक दिया वो बैट कि साला ये क्या बॉलिंग है, ऐसे कौन बॉलिंग करता है। बहुत ही मतलब ये जो जो विकेटें थी ना दोस्तों, बुमराह ने टोटल छह विकेटें ली और कितने रन दिए, सिर्फ 45 रन। एंडरसन ने भी पहले पांच विकेटें ली थी, उन्होंने भी तकरीबन 45-46 रन ही खर्चे। पर दोस्तों ये जो बुमराह की विकेट्स थी ना सारी की सारी, चाहे वो ओली पॉप की हो या अपने इसकी बेन स्टोक्स की हो या जो रूट की हो या लोअर ऑर्डर बैट्समैन की हो, गजब थी दोस्तों। तीन तो स्लिप्स में कैचे ही थी, देख के मजा आ गया दोस्तों वो सारी की सारी जितनी भी विकेट्स थी। इसमें दोस्तों कुछ रिकॉर्ड्स भी बने, जैसा कि मैंने आपको पहला तो रिकॉर्ड बता दिया कि यशस्वी जायसवाल जो है वो थर्ड यंगेस्ट जो है इंडिया के डबल सेंचुरियन हो गए हैं। बुमराह ने भी एक रिकॉर्ड बनाया दोस्तों आज। बुमराह ने क्या रिकॉर्ड बनाया है, वो सबसे कम testmatch खेलने वाले और डेढ़ सौ से ज्यादा विकेटें लेने वाले इंडिया के फास्टेस्ट बॉलर बन गए हैं। उन्होंने सिर्फ अपने चौंतीसवें मैच में 150 से ज्यादा विकेटें ले ली हैं। इंडिया का कोई भी फास्ट बॉलर आज तक ऐसा नहीं कर पाया है। मात्र चौंतीस टेस्ट मैचों में उन्होंने 150 विकेट्स ले लिए हैं। It is really a really a great great achievement. India के स्पिनर्स भी सिर्फ एक दो ही हैं जिन्होंने कि अपने चौंतीस मैचों में जो है डेढ़ सौ से ज़्यादा विकेटें ली थी। उनमें एक आते हैं हरभजन और दूसरे आते हैं रविचंद्रन अश्विन, जिन्होंने चौंतीस मैचों में अपने डेढ़ सौ से ज़्यादा विकेटें ली हैं।
उसके बाद दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको बताया है कि बुमराह ने छह विकेटें ली, पूरी कमर तोड़ दी उन्होंने, उनके मिडल ऑर्डर की भी और उनके लोअर ऑर्डर की भी। England जो है india के 396 रन्स के जवाब में 253 रन्स बनाकर ऑल आउट हो गया। उस वक्त तकरीबन दोस्तों साढ़े चार से ज़्यादा का टाइम हो चुका था। तो रोहित शर्मा को लगा कि अब तो साढ़े चार बज गए हैं, अब तो बैटिंग के लिए दोबारा नहीं आना पड़ेगा। बट मैच में दोस्तों आज के दिन के तेरह ओवर तब भी बाकी थे, साढ़े चार बजने के बाद भी। स्टिपुलेटेड टाइम साढ़े चार बजे तक का है, लेकिन आधा घंटा आपको और एक्सटेंड करके दिया जाता है अगर आपके ओवर कंप्लीट नहीं होते हैं। तो india को बैटिंग करनी पड़ी। पाँच ओवर के करीब की जो है india ने बैटिंग करी, उसमें india अब जो है वो 28 फॉर नो लॉस है। india को पहले इनिंग्स के रनों के आधार पर जो है 143 रन्स की लीड मिली थी और ये 28 रन अगर मिला लिए जाएँ दोस्तों तो india की अब जो लीड हो गई है वो 171 रन्स की हो गई है। india के अभी 10 विकेट शेष हैं। कल का खेल कैसा हो सकता है दोस्तों, ये भी मैं आपको बताता चलूं। india अगर कल के दिन पूरे दिन बैटिंग करके 300 या 300 से ज़्यादा रन बना लेती है, 28 रन वो बना चुकी है पाँच ओवर में, तो उसके बाद it will be shutter down for England. 300 run कल के और 171 रन की लीड आज की, 471 रन England जो है वो चाहे bazeball खेल ले या कुछ भी खेल ले, वो 471 रन नहीं बना पाएगी। देखना सिर्फ ये होगा कि क्या india तीसरे दिन 300 रन बना पाएगी, और अगर बना लेती है तो England चौथे दिन में ही सरेंडर करके आउट हो जाती है या वो इस मैच को पाँचवें दिन तक खींच पाती है। मुझे ऐसा लगता है कि बैटिंग पिच है तो india जो है वो England को 471 रन का टारगेट ज़रूर दे पाएगी। अभी भी मैच में आ, मतलब पिच में इतनी स्पिन लेना शुरू नहीं किया है। अच्छा, एक दो और दोस्तों देखने वाली चीज़ है कि इस जो बैटिंग पिच कही जा सकती है, जिसमें कि एनालिस्ट और कमेंटेटर्स भी कह रहे थे कि ये बैटिंग पिच है, इस पे विकेटें किसने ली? दोनों फास्ट बॉलर्स ने, चाहे वो एंडरसन हो चाहे वो हमारे बुमराह हो, उन्होंने 11 विकेटें ली हैं दोस्तों। 20 में से जो विकेटें गिरी हैं, 20 में से 11 विकेटें फास्ट बॉलर्स ने ली हैं। तो ये अपने आप में इन दोनों की क्लास दिखाता है कि एक प्योर बैटिंग विकेट पे भी अगर आपकी बॉलिंग में क्लास है तो आप कहीं पर भी परफॉर्म कर सकते हो। 20 में से 11 विकेटें लेना दोस्तों मजाक नहीं है, हर बार ऐसा नहीं होता है, बट आपके पास क्लास है तभी आप ऐसा कर सकते हो।
तो जहाँ तक तीसरे दिन के खेल की बात है दोस्तों, जैसा कि मैं आपको बता रहा हूँ कि india कल 300 रन ज़रूर मारेगी, 471 रन के आसपास का जो है उनको टारगेट दिया जाएगा, या हो सकता है कि अगर बाद में कुछ और थोड़े से रन भी बना पाएँ तो हो सकता है 500 रन तक भी india अपनी लीड खींच के ले जाए। And then it will be doldrums for England team. वो कितना ही अच्छा खेल लें, लेकिन india में चौथे और पाँचवें दिन के खेल में आप 500 रन नहीं बना सकते हैं। फर्स्ट testmatch में आपने अच्छा स्कोर कर लिया था, आपने तकरीबन 420 रन के करीब बना लिए थे, बट वो आपकी थर्ड इनिंग थी। यहाँ पे आपको फोर्थ इनिंग में बैटिंग करनी होगी। फोर्थ इनिंग में आपको तकरीबन 470 से लेके 500 तक रन बनाने होंगे, जो कि England की टीम नहीं कर पाएगी। तो मैं ये आपको अभी से प्रेडिक्शन करके बता रहा हूँ कि india जो है वो ये मैच जीत रही है। Only and only india ये मैच तभी हार सकती है अगर india कल 300 से कम रन बनाती है। अगर 200 रन भी बना जाती है तो भी it will be a very good fight, क्योंकि 371 का टारगेट भी आसान नहीं है बनाना। उसके लिए भी आपको तकरीबन 5 सेशन लग जाएँगे बनाने के लिए, चाहे आप bazeball खेल रहे हो या कुछ भी कर रहे हो। बट india जो है उसकी इस मैच में पकड़ हो चुकी है। हाँ, अगर india कल पहले लंच टाइम तक ही ऑल आउट हो जाती है, जिसके की चांसेस इस बैटिंग पिच पर बहुत कम है, मैं ऐसा होता हुआ नहीं देख रहा हूँ। कल शाम को टी टाइम के बाद ये पिच टर्न लेना शुरू कर सकती है। उस वक्त तक india के तकरीबन 200 के करीब रन ऐड हो चुके होंगे, india की लीड 371 हो चुकी होगी। उस वक्त जो है india की कुछ विकेटें गिर सकती हैं। हाँ, पहले के सेशन में भी जैसे एक दो विकेटें गिर सकती हैं, उसके बाद सेकंड सेशन में भी दो विकेटें गिर सकती हैं, बट लास्ट सेशन जो है वो बहुत इंटरेस्टिंग होगा। india उसमें तेज रन बनाने के लिए जाएगी और England को हो सकता है 5-6 ओवर्स की बैटिंग के लिए भी उनको बुलाए कि आप आके 4-5-6 ओवर बैटिंग कीजिए। टारगेट जो है india ने अपना सेट करके रखा हुआ है 470 से लेके 500 के बीच का वो टारगेट देंगे। अब क्या india उस टारगेट तक पहुँच पाएगी, क्या England को वो ये टारगेट दे पाएगी और England क्या india को रोक पाएगी? कौन काम आएगा? एंडरसन एक बार दोबारा से 5 विकेटें लेंगे या फिर उनके जो 3 स्पिनर हैं वो विकेटें लेंगे? हाँ दोस्तों, यहाँ पे मैं आपको एक बात बताना भूल गया कि England के जो स्पिनर इस बार जो खेलने आए हैं, जिनको कि वीज़ा नहीं मिला था पहले testmatch में, अपना शोएब बशीर, उन्होंने फर्स्ट मैच इनिंग्स में india की काफ़ी अच्छी बॉलिंग करी। हालाँकि उन्होंने रन भी काफ़ी दिए, पर उन्होंने 4 विकेटें ली हैं और 4 विकेटें लेकर जो है वो 130 रन खाए हैं उन्होंने, 130 या 133 रन खाए हैं उन्होंने। तो उनकी, हालाँकि वो ऑफ स्पिनर हैं, बट उन्होंने काफ़ी अच्छी बॉलिंग की है।
और वो अच्छे प्रॉस्पेक्ट लग रहे हैं England के लिए। एटलीस्ट वो जो सब कॉन्टिनेंट है उन पिचेस पे तो उनको खिलाया जा सकता है। india हो गया, पाकिस्तान हो गया, बांग्लादेश हो गया, श्रीलंका हो गया, उन पे उनका इंक्लूजन जो है इन पिचेस पे it will be very good. हालांकि अभी तो शुरुआत ही है उनकी, उनका पहला ही testmatch था, तो काफ़ी अच्छे प्रॉमिसिंग बॉलर लगे हैं वो। और दोस्तों यहाँ पे मैं एक बार यशस्वी जायसवाल की भी तारीफ़ करना चाहूँगा। इस लड़के ने अपना टैलेंट तो दिखा दिया दोस्तों। हालांकि मैं अभी इन चीज़ों से बचूंगा कि वो जो है वो आगे आने वाले समय के विराट कोहली हैं या आगे आने वाले समय के सौरभ गांगुली हैं या रोहित शर्मा हैं, अभी उन्हें प्रूफ करना पड़ेगा अपने आप को। वो अभी सिर्फ उन्होंने वेस्ट इंडीज़ में अपना शतक बनाया था, हालांकि तब भी उन्होंने जो है वन सेवेंटी वन रन बनाए थे, कम रन नहीं होते वो। और उसके बाद उन्होंने अपना सेकंड शतक या कह लीजिए सेकंड अपना पहला डबल शतक बनाया है, डबल हंड्रेड बनाया है। तो प्रॉस्पेक्ट तो वो अच्छे हैं, प्रॉस्पेक्ट तो शुभमन गिल भी अच्छे हैं, परंतु आपको प्रूफ करना पड़ेगा। india का जो यंगेस्ट डबल सेंचुरियन था विनोद कांबली, उनके भी सफलता जो है सर पर चढ़ गई थी, वो सफलता को नहीं संभाल पाए थे। तेंदुलकर से भी ज़्यादा आंका जाता था एक टाइम पे विनोद कांबली को, लेकिन वो सफलता को पचा नहीं पाए, सफलता उनके सर पर चढ़ गई थी, जिसकी वजह से कि वो आगे अपना कैरियर कंटिन्यू कर ही नहीं पाए। तो अगर ऐसा नहीं होता है दोस्तों, तो यशस्वी जायसवाल और शुभमन गिल ये दोनों आगे आने वाले समय के जो हैं, आप कह सकते हैं कि युवराज सिंह और विराट कोहली साबित, या कह तेंदुलकर से तो खैर किसी का कंपैरिजन बेकार ही है करना, ये दोनों आगे के india के विराट कोहली और आप कह सकते हैं युवराज सिंह ये बन सकते हैं india के। अभी के लिए दोस्तों इतना ही, जल्दी ही आप लोगों के सामने, क्योंकि अब मैं थोड़ा सा फ्री हो गया हूँ, तो कोशिश ये करूँगा कि आपको डे थ्री, डे फोर, डे फाइव अगर जाता है तो उसका भी वीडियो बनाकर आप तक लाता रहूँ। अगर अभी तक आपने मेरा वीडियो लाइक नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरा analysis कैसा लगा। कल आपसे फिर नए वीडियो के थ्रू मिलूंगा दोस्तों। आप लोगों का बहुत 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 धन्यवाद। और हाँ, अगर पसंद आया हो तो वीडियो शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।